हेलो एस्पिरेंट, OINS के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। मेरा नाम है रिंकी मौर्य और आप यहां से मेरे बारे में जान सकते हैं। और ये OINS का फेसबुक आईडी है जहां पे sir daily current affairs share किया करते हैं। आप वहां से जाके टॉपिक देख लिया करिए। ओके, तो चलिए चलते हैं आज के अपने क्वेश्चंस की तरफ। कल वीडियो के लास्ट में हमने आपसे मॉडर्न हिस्ट्री के दो क्वेश्चन दिए आपको दिए थे और उसका डिस्कस करने वाले थे आज के वीडियो में। तो उसमें से क्वेश्चन नंबर दो है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का प्रयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची एक में है व्यक्ति और सूची दो में है कौन किस घटना से संबंधित है। तो ए में है विनोबा भावे, बीजी तिलक, अरुणा आसफ अली, सरोजनी नायडू। और घटनाएं हैं होम रूल आंदोलन, व्यक्तिगत सत्याग्रह, धरसना रेड, भारत छोड़ो आंदोलन। तो विनोबा भावे संबंधित हैं व्यक्तिगत सत्याग्रह से। तो देखिए व्यक्तिगत सत्याग्रह शुरू कब होता है, तो पहले ये घटनाएं थोड़ा सा देख लीजिएगा जिसे आपको ये याद रहेगा। तो 1934 में सविनय अवज्ञा आंदोलन समाप्त तो होता है। उसके बाद गांधी जी अपना रचनात्मक कार्य शुरू करते हैं और 1937 में मंत्रिमंडल का चुनाव होता है जिसमें सात प्रांतों में कांग्रेस की सरकार बनती है। और उन्नीस सौ उनतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध शुरू हो जाता है। तो ब्रिटिशर्स भारत को, इसके पहले थोड़ा देख लीजिए, 1914 में जब प्रथम विश्व युद्ध शुरू हुआ था तो ब्रिटिशर्स भारत से को भारत से बिना अनुमति लिए युद्ध में भारत को शामिल कर दिए करने की घोषणा कर दिए थे। तो और उन्होंने ये बोला था कि हम भारत में संवैधानिक सुधार करेंगे। और 9 जनवरी 1915 को महात्मा गांधी भी आए थे, उन्होंने भी इसका समर्थन किया था। उन्हें लगा, लगा, लगा था कि ब्रिटिशर्स ऐसा कुछ करेंगे। तो हालांकि उसे उस समय युद्ध समाप्त हुआ तो ऐसा कुछ नहीं हुआ। तो इसी यही कारण था कि उन्नीस सौ उनतालीस में जब ब्रिटिशर्स ब्रिटिशर्स बोले कि भारत को द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल किया जा रहा है तो कांग्रेस ने इसे इनकार कर दिया था। बोला कि पहले आप हमारी मांगों को पूरा करिए, उसके बाद हम युद्ध में शामिल होंगे। तो इस, इसी क्रम में 8 अगस्त 1940 को अगस्त प्रस्ताव आया था। तो अगस्त प्रस्ताव में ये बात कही गई थी कि हम भारत को आज़ादी के भारत को डोमिनियन स्टेटस का दर्जा देंगे, युद्ध के बाद, युद्ध समाप्ति के बाद डोमिनियन स्टेटस का दर्जा देंगे। तो कांग्रेस ने इसको इनकार कर दिया था। तो ब्रिटिशर्स ने अड़ैया रवैया अपनाया और जितने भी अधिकार थे, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता और प्रेस की स्वतंत्रता, सभा करने का अधिकार, संगठन बनाने का अधिकार, ये सब समाप्त कर दिए। तो फिर कांग्रेस महात्मा गांधी से, इसमें महात्मा गांधी ने फिर बोला कि अब व्यक्तिगत सत्याग्रह होगा। तो पह, वही पहले सत्याग्रही थे विनोबा भावे और दूसरे सत्याग्रही थे जवाहरलाल नेहरू। तो इसको याद रखिएगा, तो विनोबा भावे हो जाएंगे व्यक्तिगत सत्याग्रह से। दूसरा है बीजी तिलक। बीजी तिलक संबंधित है होम रूल आंदोलन से। 1916 में इन्होंने होम रूल आंदोलन की शुरुआत पुणे से की थी और मद्रास से एनी बेसेंट ने होम रूल आंदोलन की शुरुआत की थी। तो बीजी तिलक हो जाएंगे होम रूल आंदोलन से। अरुणा आसफ अली, अरुणा आसफ अली संबंधित हैं भारत छोड़ो आंदोलन से। 1942 में, अगस्त 1942 में जब भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पेश हुआ हुआ था और अगले दिन इसे लागू करना था। तो रात में ही कांग्रेस के बड़े नेताओं नेताओं को गिरफ़्तार कर लिया गया था। तो उसके बाद आंदोलन का, आंदोलन में इन्होंने, इन लोगों ने अपना बहुत योगदान दिया था, अरुणा आसफ अली, और इनके साथ दो और महिलाएँ थी जिन्होंने अपना बहुत योगदान दिया था, सुचेता कृपलानी और उषा मेहता। ये तीन नाम आप याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है इनका। ये जैसे उषा मेहता दिया, अरुणा आसफ अली दिया है भारत छोड़ो आंदोलन, वैसे इनका भी नाम पूछ देता है, तो ये नाम याद रखिएगा। और चौथा है सरोजिनी नायडू, धरसना रेड। तो धरसना रेड क्या क्या है इसके बारे में पहले जान लीजिए। कि 1930 में महात्मा गांधी छः सॉरी 12 मार्च 1930 को महात्मा गांधी दांडी मार्च शुरू करते हैं अपने साबरमती आश्रम से। और 6 अप्रैल को दांडी पहुंचकर उन्होंने नमक कानून तोड़ा था। और उसके बाद वो बोले थे कि गुजरात में स्थान, एक स्थान पड़ता है धरसना, धरसना में हम अपने साथियों के साथ धावा बोलेंगे और वहाँ पे जो कानून है उसको भी तोड़ेंगे। तो वहाँ के जो प्रशासन प्रशासन को ये इस बात का पता चला तो उन्होंने 4 मई 1930 को महात्मा गांधी को गिरफ्तार कर लिया। और महात्मा गांधी के गिरफ्तार होने के बाद इस जो भी ये पूरा मूवमेंट था उसका नेतृत्व की थी सरोजनी नायडू ने, और तब तक की थी जब तक कि वो स्वयं जेल नहीं चली गई थी। तो ये सारी घटना याद रखिएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ए। ए का विनोबा भावे हो जाएँगे, दो दूसरे ऑप्शन दूसरे ऑप्शन से संबंधित हो जाएँगे, बी का हो जाएगा पहला और सी का हो जाएगा चौथा और डी का हो जाएगा तीसरा। तो आंसर हो जाएगा ए। ओके, तो चलिए चलते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर पहला था, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित निम्नलिखित घटनाओं पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सम घटनाओं का सही कालानुक्रम पता कीजिए। तो सही कालानुक्रम का मतलब कि कौन सी घटनाएँ पहले हुई थी, उसके बाद कौन हुआ, उसके बाद कौन हुआ, उसके बाद कौन हुआ, इसी को समझना है। तो जब घटनाएँ एक दूसरे से जुड़ी रहेंगी तो अगर आपको सन भी नहीं याद है तो तभी आप इसका सही आंसर दे देंगे। तो जैसे 1914 में शुरू हुआ था विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध शुरू हुआ था और महात्मा गांधी का एंट्री हो गया था 1915 में, और उन्होंने 1916 में शुरू कर दिया था अपना चंपारण सत्याग्रह। उसके बाद अहमदाबाद का मिल हड़ताल चला था मजदूरों का, और उसके बाद खेड़ा सत्याग्रह शुरू हुआ था उनका, और उसके बाद बाल गंगाधर तिलक और एनी बेसेंट ने होम रूल आंदोलन शुरू किया था। उधर विश्व युद्ध से ब्रिटिशर्स परेशान है, उधर अंदर भारत में भी ये आंदोलन चल रहे हैं। ये तो था संवैधानिक संवैधानिक वाला ये ये सारा मामला था। और उसके बाद ही इसी के साथ भी अपना ये जो क्रांतिकारी आंदोलन भी तो चल रहे थे, जैसे उन्नीस सौ पंद्रह पंद्रह में गदर दल का लाहौर, रावलपिंडी और फिरोजपुर में ये सब विद्रोह चल रहा था। और 1915 में ही उड़ीसा के तट पे थे जतिन मुखर्जी, जिनको बाघा जतिन कहा जाता है। तो ये याद रखिएगा कि बाघा जतिन, जतिन, बाघा बाघा किसको बोला था? जतिन मुखर्जी को। तो इनको भी, इनके साथ, इनका भी पुलिस से मुठभेड़ हुआ था तो उसी से मुठभेड़ में ये शहीद हो गए थे। इस तरह की क्रांतिकारी गतिविधियाँ भी चल रही थी। तो ब्रिटिशर्स से इसको रोकना चाहते थे कि और और एक पॉइंट ये भी है कि 1916 में लखनऊ समझौता हुआ था कि कांग्रेस और मुस्लिम मुस्लिम लीग एक हो गई थी। तो ब्रिटिशर्स को लगा कि अब भारत में एकता बढ़ती जा रही है और ये कोई बड़ा आंदोलन शुरू करेंगे। तो उसी आंदोलन को रोकने के लिए ये लाए थे 1919 में ये लाए थे रॉलेट एक्ट एक अधिनियम के रूप में रॉलेट विधेयक लाए थे, जिसके अनुसार कि कोई किसी भी व्यक्ति को संदेह के आधार पर गिरफ़्तार कर, किया जा सकता था और गिरफ्तारी के बाद न तो वह कोई कहीं अपील कर सकता था, ना ही कोई वकील कर, कर सकता था। तो और उसको एक अनिश्चित समय के लिए जेल में रखा भी जा सकता था। तो इस तरह के का, कानून उन्होंने लाए लाया तो इसका पूरे देश में इसका विरोध हुआ और सभी लोग इसे काना काला कानून कहकर संबोधित किए थे। तो महात्मा गांधी ने बोला था संवैधानिक तरीके से मांग की थी और बोला था कि आप इसको वापस लीजिए, लेकिन अंग्रेज़ों ने इसको माना नहीं तो उन्होंने बोला कि हम 6 अप्रैल को आंदोलन प्रारंभ करेंगे। लेकिन पूरे देश में ये खबर नहीं फैल पाई कि 6 अप्रैल को हमको आंदोलन आंदोलन शुरू करना है। तो आंदोलन पहले ही शुरू हो गया था और पहले शुरू होने के कारण इसमें भी थोड़ा सा उग्र रूप हो गया था, हिंसात्मक हो गया आंदोलन। जैसे पंजाब का जो साइड था उधर भी बहुत ज़्यादा और दिल्ली, मुंबई इस सब में भी हिंसात्मक घटनाएँ होने लगी थी। तो यहाँ पे और उसके बाद पंजाब में ही पंजाब में अपने ये रहते हैं डॉक्टर सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू। इन्होंने ये एक पूरे भीड़ का नेतृत्व कर रहे थे नेता के रूप में। तब उस भीड़ पे वहाँ की पुलिस ने गोलियाँ चला दी थी और इनको सत्यपाल को और सैफुद्दीन किचलू को गिरफ़्तार कर लिया गया था। तो इसी उनको छुड़वाने के लिए और उस गोली जो चली थी उसका विरोध करने के लिए अमृतसर का जलियांवाला बाग एक है जो तीनों तरफ़ से घिरा हुआ था और एक ही तरफ़ से आने जाने का रास्ता था। उसी में लोग वैसाखी का दिन था तो सम्मेलन कर रहे थे। तो उसी सम्मेलन पे जनरल डायर ने गोली, गोलियाँ चलवा दी थी। तो इसी को बोलते हैं जलियांवाला बाग नरसंहार। तो ये जलियांवाला बाग नरसंहार हुआ और जलिया बाग बाग नरस, जलियांवाला बाग नरसंहार के बाद कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन हुआ था 1919 में। फिर उसके ये ये तीनों घटनाएँ एक दूसरे से जुड़ी हुई हैं और इन तीनों घटनाओं जैसे रॉलेट एक्ट और उसके बाद जलियांवाला बाग हत्याकांड और उसके बाद ये क्या रहता है, ये खिलाफत मूवमेंट है, इनके, इन तीनों के परिप्रेक्ष्य में ये असहयोग आंदोलन शुरू होता है। असहयोग आंदोलन का, को शुरू होना रहता है एक अगस्त 1920 को और एक अगस्त 1920 के दिन ही बाल गंगाधर तिलक का निधन हो जाता है। तो ये पूरी घटनाएँ हैं। तो इसमें सबसे पहले आएगा रॉलेट एक्ट, उसके बाद जलियांवाला बाग नरसंहार, उसके बाद भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अमृतसर अधिवेशन, उसके बाद बाल गंगाधर तिलक का निधन। तो दो, तीन, चार और एक, तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। ओके, तो चलिए चलते हैं अब आज के क्वेश्चंस की तरफ।
आज का क्वेश्चन नंबर पहला है, पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है जो शत प्रतिशत सौर ऊर्जा कुशल बन गया है? Option A Daman, B Diu, C Dadra और नागर हवेली, डी लक्षद्वीप। तो इस, इसका आंसर है ऑप्शन बी दीव। तो दीव पहला और एकमात्र ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जो 100 परसेंट सौर ऊर्जा कुशल बन गया है। यहाँ पे सारी गतिविधियाँ सौर ऊर्जा से संचालित होंगी। ये बहुत छोटा छोटा सा केंद्र शासित प्रदेश है, तो ये याद रखिएगा। तो इसके बारे में इसका आंसर हो जाएगा बी दीव। और क्वेश्चन नंबर दूसरा है, ई वे बिल निम्न में से कितनी कीमत तक की वस्तु के परिवहन के लिए जारी किया जाता है? ऑप्शन ए दस हज़ार, ऑप्शन बी पचास हज़ार, ऑप्शन सी हो जाएगा आपका एक लाख और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर है बी पचास हज़ार। कोई भी माल जिसकी कीमत पचास हज़ार या उससे अधिक है, तो जब उसका परिवहन होता है या राज्य में ही वो दस किलोमीटर से अधिक दूरी पर जा रहा है या एक राज्य से दूसरे राज्य में जा रहा है, तो उस पर ई वे बिल जारी करना ज़रूरी होता है या एक टोकन होता है। तो जैसे पहले होता था कि कोई भी माल अगर जा रहा है तो रास्ते में टोल टैक्स लगता था, तो वहाँ पे रुक के माल को भी चेक किया जाता था और पूरा नॉलेज भी, भी देखने में टाइम लगता था परिवहन में। तो इसके इसी के स्थान पे ई वे बिल लाया गया तो गया है। तो इस बिल में आ, कौन सी कौन सा माल है, कितनी कीमत का है, कहाँ जाना है, ये सब सारे डिटेल रहते हैं। तो इससे बहुत आसानी होगी परिवहन के लिए। तो इसका आंसर हो जाएगा बी पचास हज़ार, इसका इसको याद रखिएगा। और इसके बारे में जान लेते हैं। यदि कोई व्यापारी पचास हज़ार से अधिक कीमत की वस्तु को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ट्रांसफ़र कर रहा है तो उसे ई वे बिल जनरेट करना होगा। यह एक टोकन है जो माल की आवाजाही के नियमन के लिए ऑनलाइन जनरेट किया जाता है। यह कानूनी रूप से मान्य है। ओके, तो चलिए चलते हैं आज नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्न में से किस जिले में उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर प्लांट का उद्घाटन किया गया है? Option A Mirzapur, option B Varanasi, option C Sonbhadra, option D Lucknow. तो इसका हो जाएगा ऑप्शन ए मिर्जापुर। मिर्जापुर में एक गांव है दादर कला, तो वहीं पे इसका उद्घाटन किया गया है मिर्जापुर में। अभी जब फ्रांस के प्रधानमंत्री आए थे तो उन्हीं के साथ ये वाराणसी भी में भी घूमने आए थे, गंगा यात्रा भी किए थे। तो मिर्जापुर में इसका उद्घाटन किया गया है। इसको याद रखिएगा, यूपी पीसीएस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका आंसर हो जाएगा ए मिर्जा मिर्जापुर के दादर कला गांव में फ्रांस के सहयोग से उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े सोलर प्लांट का उद्घाटन किया गया है। इसकी क्षमता पचहत्तर मेगावाट है। तो ये उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा सोलर प्लांट है और पूरे विश्व का सबसे बड़ा सोलर प्लांट था कर्नाटका में शक्ति शक्ति स्थल जिस जिसका नाम था।
Shakti solar park, Shakti solar park, तो इसको भी याद रखिएगा। और उसके बाद तमिलनाडु में एक था कौमुदी और एक मध्य प्रदेश में था रीवा सोलर पार्क। तो ये सब याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में किन दो देशों के सीमा को अपराध मुक्त क्षेत्र क्राइम फ्री जोन घोषित किया गया है? Option A Bharat Bangladesh, option B Bharat Myanmar, option C Bharat Nepal, option D Bharat और भूटान। तो ये भारत भारत और बांग्लादेश के बीच में साइन किया गया है। इसका उद्देश्य ये है कि पहले तो ये एक दशमलव आठ किलोमीटर के क्षेत्र में साइन किया गया है और ये देखना है कि यहाँ पे जैसे दोनों देश ये प्रयास करेंगे कि यहाँ पे कोई इलीगल ट्रेड जैसे इलीगल ट्रेड हो और उसके बाद जो डकैती होते हैं सीमा पे वो सब ये सब चीज़ें ये सब चीज़ें ना हो, ये इस तरह के अपराध को कैसे रोका जाए, पहले ये प्रयास किया जाएगा। और अगर ये सफल होता है तो ये पूरे पूरे बाउंड्री के साथ भारत और बांग्लादेश की पूरी बाउंड्री के साथ इसको लागू किया जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, ये याद रखिएगा इसके बारे में। भारत और बांग्लादेश के बीच आठ दशमलव तीन किलोमीटर का क्षेत्र अपराध मुक्त क्षेत्र घोषित किया गया है। इस क्षेत्र में भारत की बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स और बांग्लादेश की गार्ड सिक्योरिटी फोर्स कोशिश करेंगे कि एक क्षेत्र में, इस क्षेत्र में किसी तरह का अपराध ना हो। तो बांग्लादेश के ये इसे ये भी क्वेश्चन याद रखिएगा कि यहाँ से हो सक अब ये दोनों भारत और बांग्लादेश चर्चे में हैं तो हो सकता है कि इसे पूछ दे कि भारत की किस राज्य की सीमा बांग्लादेश से लगती है, तो पश्चिम बंगाल से लगती है और असम से लगती है, मेघालय से लगती है, त्रिपुरा से लगती है और मिजोरम से लगती है। और भारत का पड़ोसी देशों से सीमा में सबसे लंबी सीमा जो है वो बांग्लादेश से लगती है, ये भी याद रखिएगा। ओके, तो ये इंपॉर्टेंट है नॉलेज, इसके बारे में याद रखिएगा। मैप भी देख लीजिएगा, इसका इम्पोर्टेंट है। और क्वेश्चन नंबर फाइव है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, संवेदना एक्सरसाइज भारत और फ्रांस के बीच आयोजित द्विपक्षीय एक्सरसाइज है। और तो ऐसा नहीं है, संवेदना एक्सरसाइज द्विपक्षीय एक्सरसाइज नहीं है, यह बहुपक्षीय मल्टीलेटरल एक्सरसाइज है। और इसमें फ्रांस का कोई रोल नहीं है, इसमें फ्रांस नहीं शामिल है। इसमें भारत, बांग्लादेश और म्यांमार, श्रीलंका और संयुक्त अरब अमीरात, इतने देश के एयरफोर्स शामिल होंगे। और तो इसलिए ऑप्शन पहला गलत हो जाता है। और दूसरा है, यह भारत यह पहला समग्र मानवीय सहायता और आपदा राहत एक्सरसाइज है जो भारतीय एयरफोर्स और दक्षिण एशिया क्षेत्र में आयोजित किया जा रहा है।
तो ये बिल्कुल सही है कि यह पहला समग्र मानवीय सहायता और आपदा राहत एक्सरसाइज है जो भारतीय एयरफोर्स द्वारा दक्षिण एशिया क्षेत्र में आयोजित किया जा रहा है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, निम्न कूट का प्रयोग कर सही उत्तर चुनिए, तो दूसरा ऑप्शन सही है, तो आंसर हो जाएगा बी, केवल दो। तो इसके बारे में जान लीजिए, यह एक बहुपक्षीय एक्सरसाइज है जो भारत, संयुक्त श्रीलंका, संयुक्त अरब अमीरात, म्यांमार और बांग्लादेश के बीच आयोजित हो रहा है। इसका लक्ष्य समग्र मानवीय सहायता एवं आपदा राहत को केंद्र मानकर विभिन्न देशों के एयरफोर्स द्वारा आपदा प्रबंधन वातावरण विकसित किया गया है। तो संयुक्त अरब अमीरात में अभी जब प्रधानमंत्री गए थे तो वहाँ पे पहला, पहला हिंदू मंदिर का इनॉग्रेशन ये नींव रखी गई थी, तो ये भी याद रखिएगा, ये इम्पोर्टेंट है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number six, food safety and standard authority of India F S S A I से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, इसकी स्थापना खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम 2006 के अंतर्गत हुई है। बिल्कुल सही है, इसकी स्थापना खाद्य सुरक्षा और मानक अधिनियम के अंतर्गत हुई है। और दूसरा है, यह स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत एक स्वतंत्र निकाय है। तो यह भी बिल्कुल सही है। तो इसका दोनों ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो इसने एक पहल, पहल किया है, फूड सेफ्टी, सेफ्टी करके कुछ पहल इसने स्टार्ट किया। तो इसका उद्देश्य है कि जैसे कभी-कभी न्यूज़पेपर में ही आता है कि फला भोजन करने से फूड पॉइजनिंग हुआ, इतने लोग बीमार हुए, तो इस तरह की चीज़ों से लोगों को जागरूक बनाए कि ये कौन सा खाद्य पदार्थ सुरक्षित है, कौन सा असुरक्षित है, जिससे स्वास्थ्य संबंधी जो समस्याएँ बढ़ती जा रही हैं उसको रोक कम किया जा सके। तो इसलिए ये, ये बॉडी इंपॉर्टेंट है। तो इसका दोनों ऑप्शन सही है, तो आंसर हो जाएगा सी, एक और दो दोनों। तो F S S A I द्वारा सेफ एंड न्यूट्रिशियस फूड एक पहल किया गया है, जिसके द्वारा देश के नागरिकों को यह जानकारी दी जाएगी कि कौन सा खाद्य पदार्थ सुरक्षित है और पोषण युक्त है, जिससे लोग अपनी आदतों में बदलाव कर सके और स्वस्थ जीवन व्यतीत करें। F S S A I का कार्य है पब्लिक हेल्थ को बढ़ावा देना और खाद्य सुरक्षा को नियंत्रित और पर्यवेक्षण करना। ओके, तो चलिए चलते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन, गिर अभ्यारण्य निम्न में से किस जानवर के निवास के लिए प्रसिद्ध है? ए हाथी, बी हिरन, सी एशियाई शेर, डी इनमें से कोई नहीं। तो ये एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध है। गिर पर गिर गिर अभ्यारण्य पड़ता है गुजरात में। तो एशियाई शेर, जो एशियाई शेर है तो इसकी संख्या बहुत कम थी, तो लेकिन हाल ही में इसकी संख्या में बढ़ोतरी हुई है, तो इसलिए चर्चे में था। और गवर्नमेंट द्वारा ये प्रयास किया जा रहा है कि पूरी लगभग पूरी की पूरी संख्या गिर अभ्यारण्य में ही एशियाई शेर की पाई जाती है। तो कोई ऐसा आपदा हो, अगर ऐसा ऐसा नहीं होना चाहिए, लेकिन अगर ऐसा कोई आपदा हो जिससे इनके इसे इसमें कोई डिस्टर्बेंस आए तो इसके संख्या पे जो बढ़ बढ़ोतरी हुई है वो उस पर प्रभाव पड़ेगा। तो इसके लिए गवर्नमेंट प्रयास कर रही है, तो इसलिए चर्चे में है, इसको याद रखिएगा। गिर अभ्यारण्य एशियाई शेर के लिए प्रसिद्ध है, तो इसके बारे में जान लीजिए। हाल ही में एशियाई शेरों की संख्या में बढ़ोतरी हुई है। एशियाई शेर को आईयूसीएन की इंडेंजर्ड कैटेगरी में तथा वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक में रखा गया है। इनका अत्यधिक संकेंद्रण गिर अभ्यारण्य में है। सरकार Gir national park, Pania sanctuary, Mitiyala तथा गिरनार क्षेत्र को विकसित कर रही है ताकि इनको इन क्षेत्र में सुरक्षित रखा जा सके। तो इसमें आप याद रख लीजिएगा कि ये आईयूसीएन की इंडेंजर्ड कैटेगरी में है। और ये भी याद रखिएगा वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर में आया था। वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर और पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी, तो ये सब जो अधिनियम है ये मैच करने के लिए आ जाता है। और भारतीय वन अधिनियम उन्नीस सौ सत्ताईस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है ये तीनों, तो ये तीनों मैच करने के लिए आ जाता है। तो ये इसका सन भी याद रखिएगा, वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर, पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी और भारतीय वन अधिनियम उन्नीस सौ सत्ताईस। और ये, ये उसकी वन्यजीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर की अनुसूची एक में आता है, ये भी याद रखिएगा। और Gir national park, Pania sanctuary, Mitiyala तथा गिरनार क्षेत्र, ये सब गुजरात में है, ता, ताकि गिर से हटाकर इनकी इनको इसमें भी स्थापित, इसमें भी इनको रखा जा सके जिससे ये सुरक्षित रहे, तो यही उद्देश्य है इसका। ओके, तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला है, एलिसा परीक्षण किसी व्यक्ति को कैंसर रोग होने की जांच के लिए प्रथम तथा सर्वाधिक प्राथमिक परीक्षण के रूप में प्रयोग में लाया जाता है। तो सब कुछ इसमें सही है, बस कैंसर रोग की जगह हो जाएगा, यह एड्स के लिए होता है, एड्स एचआईवी के लिए। तो एलिसा परीक्षण किसी व्यक्ति को कैंसर नहीं एड्स होने की जांच के लिए तथा प्रथम सर्वाधिक परीक्षण प्राथमिक परीक्षण के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो इससे ये पता चलता है कि व्यक्ति जो है एचआईवी पॉजिटिव है या निगेटिव, बस इसीलिए एलिसा, एलिसा परीक्षण होता है। और दूसरा है लगभग पचास, तो ऑप्शन पहला तो गलत हो गया। और ये भी याद रखिएगा इसका जो वायरस है एचआईवी, एड्स का, एड्स, एड्स का वायरस है HIV, human immuno human efficiency virus, ये एड्स का वायरस है, तो इसको याद रखिएगा। और चलिए, तो पहला ऑप्शन तो गलत हो गया क्योंकि इसमें कैंसर रोग नहीं है। और दूसरा है लगभग 50% व्यक्तियों का रक्त आर एच पॉजिटिव होता है जबकि शेष व्यक्तियों का रक्त आर एच निगेटिव होता है। तो ये ऑप्शन गलत है कि 50% इसमें पॉजिटिव और 50% निगेटिव होता है। तो इसके बारे में पहले थोड़ा सा जान लीजिए कि पहले ब्लड ग्रुप का खोज किए थे कार्ल लैंड स्टीनर, ये याद रख लीजिएगा पहले। और कार्ल लैंड स्टीनर ने रिसस बंदर पे उनके ब्लड में एक आर एच रिसस बंदर में एक अलग तरह का प्रोटीन पाया था, जिसे उन्होंने आर एच रिसस बंदर था इसलिए आर एच से रिसस है, तो रिसस इसको आर एच फैक्टर यानी रिसस रिसस फैक्टर नाम दे दिया था। तो ये जो रिसस फैक्टर होता है, ये लाल रक्त कणिका के सतह पर एक प्रोटीन होता है, ठीक है, जिसमें और व्यक्तियों में मनुष्य में भी ये पाया जाता है, और जिस मनुष्य में लाल रक्त कणिका में ये प्रोटीन पाया जाता है उसे आर एच पॉजिटिव कहते हैं, और जिसमें ये प्रोटीन नहीं पाया जाता है उसे आर एच निगेटिव कहते हैं। तो आर एच पॉजिटिव लगभग पचासी प्रतिशत मनुष्य में पाए जाते हैं और ये होना बिल्कुल आम बात है, इससे कोई खतरा नहीं है। और दूसरा है आर एच निगेटिव, तो ये कोई बीमारी नहीं है, ये हो ये आ, मतलब आर एच निगेटिव है तो ये नहीं कि एक बीमारी है, तो ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ऐसे सामान्य तौर पर ये कोई खतरा नहीं करता है। लेकिन यदि अगर यदि महिलाओं का महिलाओं के ब्लड में आर एच माइनस फैक्टर है, निगेटिव आर एच निगेटिव है उनका, तो गर्भधारण के समय जब पिता जब पुरुष पुरुष में आर एच पॉजिटिव, पुरुष आर एच पॉजिटिव है और महिला आर एच निगेटिव है, तो उनसे जो बच्चे होते हैं, और अगर बच्चे का ब्लड बच्चे के ब्लड में भी आर एच पॉजिटिव हो गया और मा, माता का माता के ब्लड में आर एच निगेटिव हो गया, तो पहले बच्चे में तो कोई परेशानी नहीं होती है, नॉर्मल हो जाता है। ले और जब दूसरा जब दूसरे बच्चे बच्चे की बारी आती है तो महिलाओं में उसको उसके प्रति आर एच पॉजिटिव के प्रति एक anti bio bio anti bio bio anti antibody उपस्थित होने लगता है। इसके खिलाफ इसके इसे रक्षा करने के लिए महिलाओं के ब्लड की महिला महिला की रक्षा करने के लिए आर एच पॉजिटिव फैक्टर जो होता है उसके खिलाफ एक एंटीबॉडी बनने लगता है। तो एंटीबॉडी जब ये बनने लगता है तो ये बच्चों के से ब्लड के संपर्क में आता है, तो बच्चों के ब्लड के संपर्क में आता है तो वहाँ पे ये रेड जो रेड ब्लड कार्पोसेल्स आरबीसी होते हैं ये कम होने लगते हैं, और आरबीसी ही ऑक्सीजन के परिवहन के लिए उत्तरदायी होता है। तो बच्चे के ब्लड में ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, तो ऑक्सीजन की कमी हो जाती है तो भ्रूण का विकास भी नहीं होता है, तो ये एक बीमारी के रूप में हो जाता है और बच्चे को एनीमिया भी हो जाता है, तो ये बहुत खतरनाक होता है। तो इसके बारे में याद रखिएगा। और आर एच ये तो दूसरा ऑप्शन जो है लगभग पचास प्रतिशत व्यक्तियों का रक्त आर एच पॉजिटिव होता है, तो पचास प्रतिशत नहीं लगभग पचासी प्रतिशत व्यक्तियों का आर एच रक्त आर एच पॉजिटिव होता है, और ये आम बात होता है, जबकि शेष का पंद्रह प्रतिशत जो बचे उनमें आर एच निगेटिव होता है। तो इसका दोनों दोनों ऑप्शन गलत है, तो आंसर हो जाएगा डी, ना तो एक और ना ही दो। तो एलिसा परीक्षण एड्स रोग की जांच के लिए प्रयुक्त होता है अधिकांश व्यक्तियों का, तो ये सब तो हमने डिस्कस कर दिया है। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन, तो पहला है, केवल राज्यसभा में यह शक्ति निहित है कि वह सॉरी, क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला ऑप्शन है, केवल राज्यसभा में यह शक्ति निहित है कि वह यह घोषणा करे कि राज्य सूची में से किसी विषय के संबंध में राष्ट्रीय हित में संसद विधि बना सकती है। तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है कि केवल राज्यसभा में, जब राज्यसभा को ये लगता है कि इस कोई भी ऐसा तथ्य आता है या कोई भी ऐसी घटना होती है कि जब राज्यसभा को लगता है कि संसद को इस राष्ट्रहित के परिप्रेक्ष्य में संसद को इस विषय पे कानून बनाना चाहिए तो राज्यसभा अपने कुल सदस्यों का तथा उपस्थित कुल सदस्यों का और कुल मतदान देने वाले सदस्यों का दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित करती है। आर्टिकल दो सौ उनचास में ये प्रावधान है, तो ये आर्टिकल याद रखिएगा। तो एक प्रस्ताव पारित करती है तो संसद को ये अधिकार हो जाता है कि उस विषय पर संसद कानून बनाए। तो पहला ऑप्शन बिल्कुल सही है। दूसरा है, आपात की उद्घोषणा का अनुमोदन करने वाले संपल, सम, संकल्प केवल लोकसभा द्वारा पारित किए जाते हैं। तो ऐसा नहीं है, ये बिल्कुल गलत है। तो पहले तो ये जान लीजिए कि आपात की उद्घोषणा होती कब है। तो एक होता है युद्ध, तीन तीन कंडीशन है इसका, एक युद्ध, दूसरा बाह्य आक्रमण और तीसरा सशस्त्र विद्रोह। तो पहले ये सशस्त्र विद्रोह की जगह आंतरिक अशांति थी, बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर द्वारा इसको हटा के आंतरिक अशांति को सशस्त्र विद्रोह कर दिया है, कर दिया गया है। तो इस स्थिति में जब आपातकाल की ये तीनों स्थिति होती है तो और आपातकाल की घोषणा होती है, और आपातकाल की घोषणा के लिए मंत्रिमंडल, पूरे मंत्रिमंडल के, ये सब याद रखिएगा, पूरे मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश, ये भी याद रखिएगा वर्ड, पूरे मंत्रिमंडल की लिखित सिफारिश पर राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा करता है। केवल प्रधानमंत्री अगर बोले कि आपातकाल की घोषणा करें तो राष्ट्रपति ऐसा नहीं कर सकता। जैसे 1975 में हुआ था, इंदिरा गांधी की जब सरकार थी तो उन्होंने पहले राष्ट्रपति से बोला था कि आप आपातकाल की घोषणा कर दीजिए, उसके बाद उन्होंने मंत्री मंत्री परिषद को इसके बारे में जानकारी दी थी। तो इसी इसी को हटाने के लिए उन्नीस सौ फिर यह जो चौवालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ अठहत्तर हुआ था तो इसको हटा दिया गया। तो इसमें यह प्रावधान कर दिया गया कि जब तक पूरा मंत्री परिषद लिखित सिफारिश नहीं करेगा तब तक राष्ट्रपति आपातकाल की घोषणा नहीं करेंगे। और आपातकाल की घोषणा जब होती है, आपातकाल की घोषणा होने के एक महीने के भीतर इसे संसद के दोनों सदनों में पारित होना चाहिए, ये भी याद रखिएगा। और अगर राज्यसभा उस समय सेशन में है तो ये राज्यसभा द्वारा पारित हो गया, और लोकसभा का यदि विघटन हो चुका है तो या तो लोकसभा सत्र में नहीं है तो छः महीने के भीतर, ये तो होता है ना कि दोनों संसद के सदन के बीच में छः महीने का अंतर नहीं होना चाहिए, दो बैठकों के बीच में छः महीने का अंतर नहीं होना चाहिए। तो छः महीने के के बाद छः महीने के अंदर ही जब लोकसभा की बैठक, पहली बैठक होती है तो पहली बैठक से तीस दिन के भीतर उस प्रस्ताव को पारित करा, करना अनिवार्य होता है। और यदि प्रस्ताव पारित नहीं होता है तो राष्ट्रपति ये घोषणा कर देता है कि ये आपातकाल रद्द हो चुका है।
और यदि लोकसभा ये प्रस्ताव पारित कर देता है तो ये आपातकाल छः महीने तक लगा रहता है और उसके बाद छः महीने पूरा होने के बाद फिर दोनों सदन प्रस्ताव पारित करते हैं, फिर छः महीने के लिए चलता है, फिर प्रस्ताव पारित तो ये अनंत काल तक चलता रहता है। तो ये भी याद रखिएगा। और यदि लोकसभा ने प्रस्ताव पास कर दिया और फिर उसके बाद राष्ट्रपति को लगा कि अब उद्घोषणा, आपातकाल की उद्घोषणा समाप्त कर देना चाहिए तो राष्ट्रपति एक ऐसा आदेश दे सकता है, तब उद्घोषणा को समाप्त करने के लिए संसद में संसद द्वारा मंजूरी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। लेकिन लोकसभा यदि पास नहीं करेगा तो आपातकाल का, आपातकाल की उद्घोषणा समाप्त हो जाएगी। तो ये इंपॉर्टेंट नॉलेज इसके बारे में याद करिए, रखिएगा, इसमें सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है। तो उपर्युक्त कथनों में से कौन से कथन सही है? तो दूसरा तो गलत है, तो क्योंकि केवल लोकसभा द्वारा नहीं, दो, दोनों सदनों द्वारा इसको पारित होना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, केवल दो। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सॉरी, इसके बारे में देख लीजिए। संविधान के अनुच्छेद दो सौ उनचास के अनुसार केवल राज्यसभा में यह शक्ति निहित है कि वह यह घोषणा करे कि राज्य सूची में से किसी विषय के संबंध में राष्ट्रीय हित में केवल संसद विधि बना सकती है। और आर्टिकल इसमें ये इंपॉर्टेंट है दो सौ उनचास, और जो भी प्रावधान था मैंने आपको बता दिया। आपातकाल की उद्घोषणा का अनुमोदन करने वाले संकल्प दोनों सदनों द्वारा पारित किए जाते हैं। ओके, तो चले चलते हैं लास्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन, इनमें से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन ए, प्राथमिक भूकंपीय तरंगे केवल ठोस माध्यमों से ही गुजरती हैं। ऑप्शन बी, द्वितीयक भूकंपीय तरंगे ठोस, द्रव तथा गैस तीनों माध्यमों से गुजरती हैं। और तीसरा है, धरातलीय भूकंपीय तरंगों से सर्वाधिक जान माल की हानि होती है। और डी है, इनमें से कोई नहीं। तो इसमें पूछा है कि कौन सा कथन सत्य है, तो इसका बस सी सत्य है कि धरातलीय भूकंपीय तरंगे जिसे एल तरंगे बोलते हैं, ये धरातल पर चलती हैं और सबसे ज़्यादा जान और माल की हानि इसी से होती है। और ऑप्शन जो पहला स्टेटमेंट है, भारतीय सॉरी प्राथमिक भूकंपीय तरंगे केवल ठोस माध्यमों में ही गुजरती हैं। तो प्राथमिक भूकंपीय तरंगे जिसे पी तरंगे बोलते हैं, तो ये ठोस, द्रव, गैस तीनों माध्यम से गुजरती हैं। ये ये बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा कि प्राथमिक तरंगे ठोस, द्रव, गैस तीनों माध्यम से गुजरती हैं और प्राथमिक तरंगे, तरंगों की गति जो होती है ये तीनों तरंगों से तेज तीव्र होती है, ये धरातल पर सबसे पहले पहुंचती हैं और ये अनुदैर्ध्य तरंगे होती हैं। ये जो ती, तीन वर्ड हम बोले हैं कि ठोस, द्रव, गैस तीनों से गुजरती हैं और इनकी गति ये दो जो तीनों तरंगों में सबसे तीव्र होती है, धरातल पर सबसे पहले पहुंचते हैं और ये अनुदैर्ध्य तरंगे। ये तीनों तीनों वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा इसके बारे में। और दूसरा है द्वितीयक भूकंपीय तरंगे ठोस, द्रव तथा गैस तीनों माध्यमों से गुजरती हैं, तो ऐसा नहीं है, ये केवल ठोस माध्यमों से गुजरती हैं।
और ये द्रव ये द्रव ये द्रव माध्यम से नहीं गुजरती हैं, इसको याद रखिएगा, गैस से तो गुजरेंगी ही, ठोस और गैस से गुजरती हैं, द्रव से नहीं गुजरती हैं। तो दूसरा दूसरा भी गलत हो जाता है और पहला भी गलत हो जाता है। और जो द्वितीय तरंगे हैं, इसे एस तरंगे या सेकेंडरी तरंगे भी बोलते हैं, ये अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं, ये भी याद रखिएगा। तो और भूकंप के बारे में हम दो पॉइंट कल बताए थे, एक भूकंप केंद्र और अधिक केंद्र इपिक सेंटर। तो इसको कमेंट सेक्शन में आप बताइएगा कि इपिक सेंटर क्या होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, वीडियो पॉज करके इसको आप देख लीजिएगा। तो ये आज के मॉडर्न हिस्ट्री के दो क्वेश्चन हैं। पहला है, पांडिचेरी वर्तमान पुदुचेरी के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला ऑप्शन है, पांडिचेरी पर कब्जा करने वाली पहली यूरोपीय शक्ति पुर्तगाली थी, और दूसरा है, पांडिचेरी पर कब्जा करने वाली दूसरी यूरोपीय शक्ति फ्रांसीसी थे, और तीसरा है, अंग्रेजों ने कभी पांडिचेरी पर कब्जा नहीं किया। उपयुक्त में से कौन सा या से कथन सही है या है? केवल एक, केवल दो और तीन, केवल तीन, एक, दो और तीन। तो इसका आंसर आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, इसको हम कल डिस्कस करेंगे। और दूसरा क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट का उपयोग कर सही उत्तर का चयन कीजिए। पहला है प्रथम कर्नाटक युद्ध पेरिस की संधि, दो और तृतीय कर्नाटक युद्ध ब्रिटिश की हार, और द्वितीय कर्नाटक युद्ध अनिर्णायक युद्ध, और प्रथम मैसूर युद्ध एक सलाह शापेल या चैपल की संधि के से अंत। तो इसका कौन सा आंसर, कौन, कौन सा कूट सही है, इसका, इसको भी आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तो ये है आज के मॉडर्न हिस्ट्री के दो क्वेश्चन, आप इसको कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो आज के लिए बस इतना ही, और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसको लाइक करिएगा और सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जिससे ज़्यादा लोगों को इसके बारे में नॉलेज हो। और जो जो भी क्वेश्चन मैंने पूछे हैं और मॉडर्न हिस्ट्री के क्वेश्चन आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करिएगा। तो थैंक यू.